यूनिट सेकंड, वर्णमाला। अब देखिए वर्णमाला को हम इंग्लिश में भी जो ग्रामर होती है उसमें हम alphabet बोलते हैं। जिस तरीके से इससे पिछले पार्ट में हमने भाषा देखा था जिसे हम इंग्लिश में लैंग्वेज बोलते हैं, उसी तरीके से अब हिंदी वर्ण, hindi grammar में सेकंड यूनिट है हमारी वर्णमाला, और इंग्लिश ग्रामर में उसे हम अल्फाबेट्स वाले चैप्टर में पढ़ते हैं। वर्णमाला क्या होती है, आइए देखते हैं। बोलते समय हमारे मुख से अलग-अलग ध्वनियां निकलती हैं, जैसे आम। वरुण ने आम कहने के लिए आ प्लस म प्लस अ की ध्वनियों को मिलाकर एक साथ बोला आम। यहां बच्ची बोल रही है नल। नैना ने नल कहने के लिए न प्लस अ प्लस ल प्लस अ की ध्वनियों को मिलाकर बोला नल। ये ध्वनियां ही वर्ण होती हैं। इन ध्वनियों को हम वर्ण कहते हैं। इन्हें छोटा नहीं किया जा सकता। अगर अब आप देखेंगे न अ ल अ, इससे ज्यादा छोटा हम इसको नहीं कर सकते। और जो सबसे छोटा भाग हुआ वह हुआ वर्ण। तो हम क्या बोलेंगे, मुंह से निकलने वाली सबसे छोटी ध्वनि को वर्ण कहते हैं। तो हम जो मुंह से निकल वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। तो जब हम इस तरीके के वर्णों को आपस में जोड़ लेते हैं तो उन्हें हम वर्णमाला कहने लग जाते हैं। तो वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्ण दो प्रकार के होते हैं। वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? वर्ण दो प्रकार के होते हैं। पहले वर्ण है स्वर और दूसरे हैं व्यंजन। तो वर्णों को हमने दो भागों में विभाजित किया, एक को कहा स्वर और दूसरे को हमने कहा व्यंजन। हिंदी में ग्यारह स्वर होते हैं। हिंदी में जो स्वर वाला भाग है उसमें हमने ग्यारह स्वरों को लिया। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, र, ए, ए, ओ, औ, ये ग्यारह स्वर होते हैं। और हिंदी में तैंतीस व्यंजन होते हैं। ये सारे क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, न, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, ये तैंतीस व्यंजन कहलाते हैं। तो कितने स्वर हैं? स्वर हुए ग्यारह और कितने व्यंजन हैं? व्यंजन है तैंतीस। तो दोनों को अगर हम मिलाते हैं तो टोटल वर्ण जो हमारे बनते हैं वो वैसे चौवालीस होते हैं, फोर्टी फोर। लेकिन इनके अलावा भी कुछ और वर्ण हमें यहाँ देखने को मिल रहे हैं। ये दोनों वर्ण ना स्वर हैं और ना ही व्यंजन है, जैसे अ अ, और ये दोनों ना तो स्वर की श्रेणी में आते हैं और ना ही व्यंजन की। हिंदी में दो अतिरिक्त व्यंजन है, हिंदी में दो अतिरिक्त व्यंजन और है, ड और ढ। हिंदी में चार व्यंजन दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं। अब दो व्यंजनों को जोड़ के चार अतिरिक्त व्यंजन और बनाए जाते हैं, जैसे श, त्र, ज्ञ, र। ये चारों व्यंजन दो व्यंजनों के मेल से बनाए जाते हैं। इस प्रकार हिंदी वर्णमाला में कुल बावन वर्ण हैं। इन्हीं से हम शब्द और वर्ण बनाते हैं। तो टोटल कितने वर्ण हुए? टोटल बावन वर्ण वर्ण हुए, जिसमें ग्यारह स्वर हैं, हमने यहां देखे थे, तैंतीस व्यंजन हैं, दो स्वर और ना व्यंजन की श्रेणी में आ रहे हैं, दो अतिरिक्त व्यंजन हैं और चार व्यंजन दो व्यंजनों के मेल से बनाए गए हैं। तो कुल मिला के बावन वर्ण हैं। अब हम आगे देखते हैं स्वरों की मात्राएं। जो हमने ग्यारह स्वर देखे हैं उनको हम अब मात्राओं के साथ जोड़ते हैं। स्वरों का जो रूप व्यंजन से जुड़ता है उसे मात्रा कहते हैं। जो ग्यारह स्वर हैं, अगर हमें स्वरों को व्यंजन के साथ जब जोड़ना होता है तो उसके लिए हम किस चीज को उपयोग लेते हैं? उसके लिए हम मात्राओं का उपयोग लेते हैं। तो इसका मतलब मात्राएं क्यों काम में ली जाती हैं? स्वरों को व्यंजन से जोड़ने के लिए मात्राओं को काम में लिया जाता है। तो स्वरों की दस मात्राएं होती हैं। स्वरों की कितनी मात्राएं होती हैं? दस। आ, अ की मात्रा नहीं होती है। तो स्वरों को जब हम व्यंजनों से जोड़ते हैं, देखिए स्वरों को हम ऐसे सीधे काम में अभी नहीं ले रहे हैं, उनको हम मात्रा के रूप में व्यंजनों के साथ जोड़ रहे हैं। और अ जो स्वर था उसकी कोई मात्रा नहीं होती है। अ सभी व्यंजनों में मिला होता है, जैसे क प्लस अ, क। जब आप क बोलेंगे तो उसमें अ का, अ की ध्वनि भी आ रही है, क।
फ प्लस अ, फ। तो इस तरीके से अ की कोई मात्रा नहीं होती है और ये सभी व्यंजनों में मिला होता है। आगे हम बाकी स्वरों की मात्रा देखते हैं। आ आ की इस तरीके से एक डंडे वाली मात्रा होती है। ई ई की इस तरीके से, ये है छोटी ई, ये है बड़ी ई। जहां हमें बड़ी मात्रा लगानी है वहां इस तरीके से लगेगी, जहां छोटी मात्रा लगानी है वहां इस तरीके से लगेगी। फिर उ, उ, र, ए, ए, ओ, औ। तो इस तरीके से बाकी दस दस स्वरों की मात्राएं होती हैं और अ की मात्रा नहीं होती है। तो इस पाठ में हमने क्या-क्या सीखा? हमने सीखा मुख से निकली सबसे छोटी ध्वनि को वर्ण कहते हैं। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। हिंदी में ग्यारह स्वर होते हैं, हिंदी में तैंतीस व्यंजन होते हैं। स्वरों का जो रूप व्यंजनों से जुड़ता है उसे मात्रा कहते हैं। स्वरों की दस मात्राएं होती हैं, आ की मात्रा नहीं होती, इसे हम अ बोलेंगे, आ नहीं बोलेंगे। तो हमने इस पाठ में ये सभी चीजें सीखी। अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ हमारे सामने कुछ छोटे-छोटे एक्सरसाइजेज हैं, हमें इन्हें देखना है। पौधे से स्वर और व्यंजन छांटकर सही गुलदस्ते में सजाइए। तो देखिए, आपने ग्यारह स्वर और तैंतीस व्यंजन पढ़े थे। आपको ये जो है आपको कोशिश करना है कि इनको सॉल्व करने की, और मैं आशा करता हूं आप आराम से इसको सॉल्व कर पाएंगे। इसी तरीके से अंगूर के गुच्छे में छूटे हुए स्वर भरिए। टोटल स्वर ग्यारह हैं, यहाँ वैसे पहले ही भरे हुए हैं, आप इनको देख सकते हैं। और यही ग्यारह से आप इनमें से भी स्वरों को निकाल सकते हैं और बचे हुए व्यंजन रहेंगे। हम आगे बढ़ते हैं। एक और, कुछ और इसी तरीके की बच्चों के लिए छोटी अभ्यास हैं जिनको बच्चे कर सकते हैं। यहाँ खाली स्थान भरने हैं, ये सभी व्यंजन हैं, इनको आप भर सकते हैं। चित्र देखकर सही मात्राएं लगाइए। अब इन चित्रों में ये मात्राएं लगी हुई हैं, बिना मात्रा के ये था हरण, लेकिन सही शब्द होता है छोटे ई की मात्रा के साथ हिरण। ये शब्द था मछल, लेकिन बड़े ई की मात्रा के साथ इसे कहा जाएगा मछली। ये था मर, लेकिन सही ओ की मात्रा के साथ इसे मोर कहा जाएगा। इसी तरीके से ये शब्द बिना मात्रा के था सरज, लेकिन जब हम ऊ की मात्रा लगा देंगे तो यह बन जाएगा सूरज।
ये था कछआ, और जब हम छोटे ऊ की मात्रा लगाएंगे तब ये कहलाएगा कछुआ। ये शब्द था थला, इसको हम दो मात्राओं के साथ थैला। ये शब्द था अम, इसमें हम आ की मात्रा लगाएंगे और आम बनेगा। ये ये शब्द था चता चत, इसमें हम च में ई की मात्रा और त में आ की मात्रा लगा के इसे हम बोलेंगे चीता। इस तरीके से आप अभ्यास कर सकते हैं। हम अब आगे बढ़ते हैं।